Hello friends, welcome to my channel Best Knowledge. Today's my topic community health nursing October 2007 का ये Previous question paper है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ आप पिछली वीडियो चेक कर लीजिए, आपको सभी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने आपके साथ जो शेयर किए हैं उनकी वीडियो आपको मिल जाएगी। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सभी मैंने आपके साथ जो है शेयर किए हैं, तो आप उसे जरूर चेक कर लीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसमें जो टाइमिंग है, टाइमिंग आपका जो है थ्री आवर्स का रहेगा। जो मैक्सिमम मार्क्स है वो सेवेंटी फाइव मार्क्स का है। क्लियर। इसमें जो आप फर्स्ट देख सकते हैं नोट जो है, नोट आपने देख लिया ही होगा जिसमें अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, सभी क्वेश्चंस करना है। और इसके बाद आता है first question, define the following terms. Clear. जो ये फाइव क्वेश्चन है जो कि वन वन मार्क्स के हैं। एब्डोमिनोलॉजी, क्लियर। इसके बाद आता है माल न्यूट्रिशन एंड सी में आएगा होलसम वाटर्स, ठीक है। इसके बाद डी में आता है सीवेज एंड ई में आएगा अडल्ट्रेशंस। जो ये क्वेश्चंस हैं फाइव क्वेश्चंस हैं, सभी क्वेश्चंस करना है आपको, ठीक है। और जो एक क्वेश्चन है ये वन मार्क्स का है। इसके बाद जो सेकंड आप देख रहे हैं, सेकंड क्वेश्चन इसके अंदर आता है फिल इन the blanks. चाहे तो वो आपसे ट्रू फॉल्स पूछ सकता है, फिल इन the blanks पूछ सकता है, वन वन मार्क्स के भी क्वेश्चन पूछ सकता है, चाहे वो ट्वेंटी मार्क्स का पूछे चाहे वो फिफ्टीन का, वो है एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो एग्जाम जो है वो कैसा बनाएगा, ठीक है। तो इसके बाद आता है फिलअप्स, हम उसे भी देख लेते हैं। इसमें आप देखिए ए में इसके अंदर आता है night blindness is caused by the deficiency of vitamin, ठीक है, इसका जो है आपको आंसर बताना है। इसके बाद बी में आता है dash is classified as body building food. इसके बाद जो सी में आएगा I gram of fat yield dash calories, ये पहले भी प्रीवियस जो क्वेश्चन पेपर मैंने आपके साथ शेयर किया उनमें ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। इसके बाद आता है deafness is caused by dash pollutions, clear. इसके बाद जो आता है ई में आता है typhoid is a dash borne disease, ठीक है, टाइफॉइड जो है वो क्या है उसके बारे में बताना है, ठीक है। इसके बाद आता है और ये जो क्वेश्चन है ये है वन वन मार्क्स की, क्लियर। जो है पांचों क्वेश्चन हैं सभी करने पड़ेंगे आपको। इसके बाद जो थर्ड आप देख रहे हैं, थर्ड में देखिए इसके अंदर आता है राइट डाउन द फ्लोइंग्स, ठीक है। ये फाइव क्वेश्चन है, थ्री थ्री मार्क्स का है, सभी करना पड़ेगा, फिफ्टीन मार्क्स का है। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन आप देखिए इसमें क्या बताया गया है, objectives of community health nursing practice, ठीक है, ये थ्री मार्क्स का है। एंड जो बी है हाई रिस्क फैमिलीज, ये भी आपका थ्री मार्क्स का है। इसके बाद जो सी आता है purpose of home visiting, home visiting का जो है ये जो है हर एक Previous question paper में रिपीट हुआ है, तो इसे आप जरूर कीजिएगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये भी थ्री मार्क्स का है। इसके बाद डी में आता है प्रिंसिपल्स ऑफ कुकिंग, ये भी आपका थ्री मार्क्स का है। इसके बाद ई में आता है मोड्स ऑफ डिजीज ट्रांसमिशंस, ठीक है।
ये टोटल जो आपके क्वेश्चन है फिफ्टीन मार्क्स के हैं। मोड्स ऑफ डिजीज ट्रांसमिशन ये भी आपका थ्री मार्क्स का है। टोटल जो आपका है ये फिफ्टीन मार्क्स का है। इसके बाद जो फोर्थ आता है वो भी देख लेते हैं, डिस्क्राइब एज अंडर, इसमें है qualities of community health nurse, ये भी आपका थ्री मार्क्स का है। इसके बाद आता है functions of under five clinic, ये भी आपका थ्री मार्क्स का है। इसके बाद सी में आता है वेरियस टाइप्स ऑफ रिकॉर्ड्स, ये भी आपका थ्री मार्क्स का है। इसके बाद आता है स्मॉल फैमिली नॉर्म्स, ये भी आपका थ्री मार्क्स का है, ठीक है। इसके बाद करेक्टरिस्टिक्स ऑफ हेल्दी इंडिविजुअल, ये भी आपका थ्री मार्क्स का है, ठीक है। अब इसके भी जो फाइव क्वेश्चन है, फिफ्थ यानी कि write down the immunization schedule of zero point five years age group children, ठीक है, इसे भी आपको करना है। इसके बाद आता है explain the barriers of communications, C में आता है role of nurse in a primary health care, ठीक है। ये जो है क्वेश्चंस आपको तीनों करने हैं, तो एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का है। इसके बाद जो सिक्स आता है, सिक्स में आता है आपका write short note any four, four questions करना है आपको, ठीक है। फर्स्ट जो क्वेश्चन है community Health Nursing प्रोसेस, इसके बाद आता है household methods of preserving and storing foods, ठीक है। इसके बाद जो सी में आता है कम्युनिटी, ठीक है। इसके बाद जो डी में आता है वाटर पोल्यूशन, ई में आता है लाइट डाइट्स, ठीक है। ये टोटल जो आपकी है ट्वेंटी मार्क्स का है, क्लियर। वन जो क्वेश्चन है वो फाइव मार्क्स का है, तो जो आपको इन फाइव क्वेश्चन में से फोर क्वेश्चन आ रहे हैं आपको वो अटेम्प्ट करना है। एंड और मैंने जितने भी अभी तक आपके साथ जो Previous question paper शेयर किए हैं आप उसे जरूर चेक कर लीजिए, उसी के ही थ्रू आप अपनी जो है तैयारी कीजिए अच्छे से, क्योंकि जो आपके एग्जाम है वो बिल्कुल ही नज़दीक हैं, कभी भी आपके एग्जाम हो सकते हैं, तो अपनी तरफ से बिल्कुल प्रिपेयर रहे, क्योंकि जितने भी मैंने अभी तक आपके साथ जो भी वीडियो शेयर की है, जो नोटिस जो है आपके साथ शेयर किए हैं, तो आपके जो कॉलेज हैं, जो रोहतक यूनिवर्सिटी वाले हैं, जो कॉलेज से कर रहे हैं, तो उनके लिए जो है सेवन को आपके कॉलेज जो है वो ओपन हो जाएँगे। तो आपने नोटिस जो पढ़ लिया होगा कि आई होप कि आप अच्छे से अपनी जो है स्टडी कर रहे होंगे, क्योंकि आपको जो है अपनी तैयारी जो है अच्छे से करनी है, क्योंकि जितने भी मैं क्वेश्चन इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिकॉज इससे आपसे ये हो जाएगा कि आपकी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक तो आपको मिल जाएगा, सेकंड जो है आपकी जो है तैयारी भी अच्छी हो जाएगी, आपको जो पूरी है बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितने भी क्वेश्चन बता रही हूँ सिर्फ इसी से ही आप तैयारी कर लीजिएगा, इसी से ही आप जो है अच्छे मार्क्स भी ले पाएंगे। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए and thank you so much.